ओम शांति। एक बार एक सरोवर में बहुत सारे मेंढक रहते थे और उसी सरोवर में एक लंबा खंबा था जो लंबे समय से पानी में रहने के कारण बहुत चिकना हो गया था। एक बार सरोवर के सभी मेंढकों ने एक मीटिंग रखी और सोचा क्यों ना एक रेस की जाए सभी के बीच में। जो भी मेंढक इस खंबे के ऊपर सबसे पहले चढ़ेगा वो विजेता बनेगा। बस फिर क्या था, सभी ने रेस की तैयारी शुरू कर दी। यहाँ तक कि आसपास के सरोवर के जो दूसरे मेंढक थे वो भी इस प्रतियोगिता में भाग लेने और इस प्रतियोगिता को देखने के लिए आ गए। प्रतियोगिता का दिन आ गया। सब बहुत उमंग उत्साह में थे अपनी पूरी शक्ति के साथ। लेकिन जो देखने के लिए आ रहे थे मेंढक, उन्होंने सोचा इस खंबे पर चढ़ना तो बिल्कुल असंभव सा लगता है। ये खंबा इतना ऊंचा और इतना चिकना है कि इस पर चढ़ना तो नामुमकिन है। और हो भी ऐसे रहा था। प्रतियोगिता शुरू हुई। कई मेंढकों ने उस खंबे पर चढ़ने की बहुत कोशिश की। वो चढ़ते, थोड़ी दूर पहुंचते, लेकिन चिकनेपन के कारण वो फिर गिर जाते। वो फिर प्रयास करते, ऐसे तीन बार चार बार प्रयास करते, लेकिन ऊपर नहीं पहुंच पाते। कई मेंढक तो आसपास भीड़ की आवाज़ सुनकर अपनी हार मान लेते कि इस खंबे पर चढ़ना तो बिल्कुल असंभव है। उन सभी मेंढकों में से एक छोटा सा मेंढक था जो लगातार प्रयास करता जा रहा था। वो ऊपर चढ़ता, फिर गिरता, फिर चढ़ने के प्रयास करता, फिर गिर जाता, लेकिन उसने हार नहीं मानी और आखिर वो खंबे के ऊपर चढ़ ही जाता है और वो विजेता घोषित हो जाता है। जब वो नीचे उतरता है तो सारे मेंढक उसे घेर लेते हैं और उससे पूछते हैं, अरे तुम तो इतने छोटे हो और दिखने में भी इतने शक्तिशाली नहीं हो, भला तुमने ये काम कैसे किया? तभी उस भीड़ में से पीछे से एक आवाज आती है, अरे तुम इसे क्या पूछ रहे हो, ये तो बेचारा बहरा है। तो आप सभी ने समझा उसकी विजय का राज। लोगों की नकारात्मक बातों को वो बहरा होने के कारण सुन नहीं पाया, लेकिन वो अपनी शक्ति को निरंतर प्रयास में लाता रहा और विजेता बन गया। तो दोस्तों, हमें भी जीवन की नकारात्मक बातों से बहरा हो जाना है, अर्थात नकारात्मक नेगेटिव बातों को हमें अपने अंदर नहीं लेना है और ना ही ऐसे दृश्य को हमें देखना है, लेकिन अपनी सकारात्मक पॉजिटिव थिंकिंग से अपने लक्ष्य की ओर आगे बढ़ने में निरंतर प्रयास करते रहना है, तो हम ज़रूर सफलता के शिखर पर पहुंच ही जाएंगे। अच्छा, ओम शांति।